प्यारे बच्चो अब आपके सामने एक बहुत ही महत्पूर्ण प्रमे आने जा रहा है और ये कई मामलों में बहुत ही उप्योगी है और कई जगों पर हमारी मदद करता है ये प्रमे में समनांतर चत्रभुज के बारे में हमसे बात करता है समनांतर चत्रभुज के बारे में तो जब दोनों जोड़े समनांतर हो एक भुजा के सामने की भुजा उसके समनांतर हो और तीसरी भुजा के सामने जो चौती भुजा है वो उसके समनांतर हो तो जब दोनों जोड़े समनांतर हो तब वो चतुरभुज समनांतर होता यह परिभाशन से हमको मिला था बाद में प्रमे में आपने ये देखा कि किसी चतरभुज के आमने सामने के भुजाओं के दोनों जोड़े आपस बराबर भी हो मैंने पहले जोड़े के दोनों भुजाओं बराबर हो और दूसरे जोड़े के दोनों भुजाओं भी बराबर हो तब भी वो चतरभूज समनांतर चतरभूज होता है तीसरी बात थी जो उनके कोड़ों को ले करके थी वो ये थी किसी चतरभूज में ये दियामने सामने के कोड़ आपसे बराबर हो बना दोनों जोड़े बराबर हो तब भी वो चतरभूज समनांतर चतरभूज होता है अभ वो यह कहता है कि किसी चतुरभुज में आlide सामने के भुजाओं का क्यवल एक जोड़ा या क्यवल एक युग्म बरावर हो और समनांतर भी हो दोनों शर्ते एक ही जोड़े पर लागो हो रही है कोई भी एक जोड़ा बराबर भी हो और समनांतर हो तब भी वो चत्रभूज समनांतर चत्रभूज होता है ये एक चोथा और बहुत ही महत्पूर्ण प्रमे हमारे सामने है तो आईए देखें आपके सामने एक चत्रभूज A, B, C, D बरा हुआ है हमें नहीं मालूम कि ये चत्रभूज समनांतर चत्रभूज है या नहीं लेकिन हमें एक बात ये पता है कि इनमें जो भुजाओं के दो जोड़े है A, D और B, C और A, B और D, C इन दोने जोड़ों में से एक जोड़ा आप किसी भी जोड़े को लें माल लिजए हम A, B को लेते हैं और उसके सामने एक भुजाओं का एक जोड़ा मिलता है A, B और D, C इनके लिए हम माल लें कि A, B, और D, C दोनों बराबर है और A दूसरे के समनांतर भी है तब उस इस्तिती में हमें ये सिद्द करणा है कि चतरभुज A, B, C, D एक समनांतर चतरभुज है तो चलिए जो जानकारी हमें दी गई है उसे हम एहां लिख लें हमें ये दिया गया है कि चतरभुज A, B, C, D में A B और D C A B बराबर D C है और A B समनांतर D C है यह एक ही जोड़े के बारे में दो बात की जा रही है यह हमें दिया हुआ है तो सिद्ध क्या करना है हमें हमें सिद्ध करना है कि चत्रभुज A B C D चत्रभुज A B C D एक समनांतर चत्रभुज है समनांतर चत्रभुज है कैसे करेंगे आईए देखिए आपने एक चीज बार बार उपयोग में लाई है और वो है त्रभुजो की सरवांग समता त्रभुजो की सरवांग समता एक ऐसा उपकरण है एक ऐसा टूल है also मिलाने पर बनता है देखिए हमने A और C को मिला दिया तो ये लाल रंग की लाइन जो हम खीच रहे हैं ये टूटी हुई लाइन है जो हमारी रश्णा को प्रदर्शित कर रही है जिसमें हम A और C को आपस मिला रहे हैं और A C A की विकर्ण बना रहे हैं तो इस A C विकर्ण के कारण ये चत्रभुज दो हिस्सों में बढ़ जाता है एक तो त्रभुज बनता है A B C और दूसरा त्रभुज बनता है A C D ये दोनों त्रभुज आप देख पा रहे हैं इन दोनों त्रभुजों में हम सरवांग समता को उप्योग करेंगे और देखते हैं किसे होता कि हागे तो हम लिखें त्रभुज इस पहले त्रभुज को हम लिखें A B C त्रभुज A B C और दूसरा त्रभुज जो बन रहा है A C D आप देखना है यह उपर में बन रहा है त्रिभुज A, C, D में अब ढूंगी ज़रा है कौन-कौन से चीज़े इसमें बराबर है जो सरवांग सम् बनाती है एक तो हमें जानकारी दी गई थी कि A, B और D, C बराबर है तो आप इसको जो दिखाई पड़ा उसको तो लिखी लीजे A, B बराबर D, C दोनों त्रिभुजों की एक-एक भुजा आपसे बराबर है और ध्यान से देखे आपको एक चीज़ और नदर आएगी जो भुजाओं की रूप में है और वो है A, C भुजा A, C दोनों त्रिभुजों की लिख सकते हैं A, C बराबर A, C अब दो भुजाएं हमने ढूंड ली जो बराबर है तीसरी एक चीज़ और चाहिए हमें या तो भुजा हो सकती है या कोई कोई हो सकता है तो भुजा के बारे में हमें कुछ नहीं पता कि A, D, B, C के बराबर है कि नहीं इस समद में हमें कोई बात ने की जा रही है तो एक कोण ही होगा अब आप देखिए जो बाते हैं दी हुई हैं उसमें से किसका उप्योग करेंगे आपने इसको उप्योग कर लिया अब इसको ध्यान से देखिए ये कहता है A, B और D, C समद अंतर है A, B और D, C समद अंतर है इससे क्या चीज़ मिलेगी आपको आप देख रहे हैं कि अगर A, B और D, C समद अंतर है और यदि आप A, C को तिर्यक्रेक हमाल लें तो आप देख पा रहे हैं कि ये दो कोड बनेंगे, एक बिंदू A पर दूसरा C पर और ये एक अंतर कोड होंगे और चुकि दोनों तरिफुस सर्वांग समद हमें सिद्ध करना है तो हमें एक कोड और चाहिए जिसके बारे हम कह साकी कि वो बराबर है या नहीं इसे हम बात में देखेंगे लेकिन अभी तो ये पता चलना है कि कोड़ A इस कोड़ C के बराबर है, कोड़ B, A, C बराबर है, कोड़ D, C, A के अब तीन चीज़ें आपके पास आगई भुजा A, B, भुजा D, C के बराबर है भुजा A, C दोनों में उभैनिस्ट है और कोड B, A, C, कोड B, C, A के बराबर है यानि पहले तरिभुज के दो भुजा और उसके बीच का कोड दूसरे त्रिभुज के दो फुज़ाओं और उसके बीच के कोणों के करमशा बराबर है तो ऐसी सिति में आप कह सकते हैं कि दोनों त्रिभुज सर्वांग सम है तो आप लिखे त्रिभुज A, B, C सर्वांग सम है त्रिभुज D, C, A, K या अब उन्हें A, C, D कह सकते हैं A, C, D के ये दोनों त्रिभुज सर्वांग सम हो गए सर्वांग सम त्रिभुजों में आप जानते हैं कि शेश अव्योज जो हैं त्रिभुज के वो भी आप उसमें बराबर होंगे तो ऐसी परिसिति में आप कह सकते हैं कि BC AD के बराबर होगी और BC AD के बराबर है और आप देख रहे हैं कि एक जानकारी तो हमें को मिली है ये दोनों भुजाएं बराबर हैं एक जानकारी और मिल रही है कि अगर AD और BC दो रेखाएं हैं तिर्यक रखे AC उन्हें काट रही है तो ये कौण और ये कौण एकांतर कौण बनाते हैं और चुकि एकांतर कौण तो बनाई रहे हैं लेकिं त्रिभूज के दो अलग अलग त्रिभूजो कौण आपसे बराबर होंगे तो पहले आप इनको लिखें कि दोनों इन दोनों त्रिभूजों में कोड़ ACB कोड़ ACB बराबर है कोड़ DAC के ये त्रिभूजों के सर्वांग सम्ता के आधार पर आपने ये बताया है कि ये वाला कोड़ इस कोड़ के बराबर है और ऐसा करने के बाद आप एक बहुत महत्पून परिणाम के तरह पहुंचने जा रहे हैं और वो ये है कि ये कोड़ दोनों कोड़ त्रिभूज के कोड़ तो ही है लेकिन ये दोनों कोड़ एकांतर कोड़ भी हैं जो BC और AD को तीर्यक रेखा AC काटने पर बंते हैं तो आप इसको लिख लें चूंकि ये बराबर हैं और भुजा AD भुजा BC को तीर्यक रेखा AC के काटने पर बंते हैं AC के काटने पर बंते हैं और ऐसा होने करें नहीं हम क्या कहते हैं इन्हें हम कहते हैं कि यह AWC रेखा 9 कोड़ है AWC है जो बराबर है ऐसा तब संवा होगा जब यह दोनों रेखाएं आपस में AC सामानांतर होंगी यह इस बराबर होने से ключ होता है और यह बराबर है इसलिए जिन भुजाओं के बीच जिन भुजाओं के द्वारा बन रहा हैं तीरेकर्खा काटनेसे वो दोनों हुजाएं आपस में सम्हनानतर होंगी तो आप कह सकने despite भुजा ए डी सम्हनानतर है wrapping ओशय। तैन मैं आप देखिए आपने पहले पाया था कि ये दोनों चीज़ें दोनों भुजाएं समनांतर हैं और अभी आपने पाया कि ये जो भुजा है ये जो जोड़े हैं A, D और B, C वो भी समनांतर हैं तो आपके सामने एक ऐसल चत्रभुज A, B, C, D है जिसमें एक जोड़ा तो पहले से समनांतर दिया हुआ ही था और दूसरे जोड़े को अभी आपने समनांतर सिद्ध कर दिया तो अब A, B, C, D एक ऐसल चत्रभुज है जिसमें भुजाओं के दोनों जोड़े दोनों युग्म समनांतर हैं पहला युग्म A, B, D, C पहले समनांतर दिया हुआ था अभी आपने प्रूफ किया है A, D और B समनांतर है इसलिए आप लिख सकते हैं चत्रभुज A, B, C, D एक समनांतर चत्रभुज है और ये एक बहुत ही महत्पूर्ण परणाम है जो समनांतर चत्रभुजों के बारे में चौथे क्रम की बात बताता है एक चौथी बात बताता है वो ये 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 किसी चत्रभुज में आमने सामने की भुजाओं का केवल एक जोड़ा बराबर है और समनांतर भी है तब भी वो चत्रभुज समनांतर चत्रभुज होता है तो ये एक बहुत ही महत्पूर्ण परमेथा और इसे आपने सिद्ध कर लिया है